अगर एक्जाम में आप चाहते हैं कि आपका मार्स हेंड़ परसेंट आए तो आप रट्टू तोता ना बने कहने का मतलब है कि आप किसी चीज को रटने के बजाए उसे समझने की कौसिस करें और उसका कॉंसेप्ट किलियर करें इससे क्या होगा कि उसकी समझ आपको सब्जेक्ट की समझ लाइफ टाइम के लिए हो जाएगी और जब आप एक्जामनिस्टन हॉल में बैठेंगे तो आप अच्छे से समझ रहेंगे तो पॉंसेप्ट के लिए रहेगा तो आप उस चीज को हसानी से और जल्दी कम समय में तो इस तरह फिर भी वह तो तफस जाता है तो उसी तरह आप एक्जाम में फस जाओगे इसलिए कॉंसेप्ट के लिए करें समझने की कोशिस करें रहेटने की नई वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें शेयर करें कॉमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्स पर आजिमें वीडियो